तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg mobile gameplay video में। और यार इस मैच में पूरा का पूरा मैच अपनी पूरी जिंदगी यहाँ पोचंकी में बीतती है। हाँ शुरू से लेकर आखिर तक कोई भी जगह नहीं जाते, सारी लड़ाई हर एक बंदा यहीं पे पहुंचा पड़ा होता है। खैर फिलहाल के लिए उतर रखे हैं पोचंकी के इस वाली ओर और देखो उतरते ही शॉटगन मिलती है और इसी से काम चलाएंगे।
ऊपर देखो।
कूद गया है।
कूद गया आगे।
एम सिक्सटीन
अबे एक ही इसके अंदर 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 एक अंदर एक अंदर इसी घर के अंदर लेफ्ट में जा।
ओ भाई।
इसी घर में लेफ्ट में जा कमरे में लेफ्ट में जा।
और यहाँ पर मैं फकीरों की तरह यार शॉटगन चला रहा हूँ। शॉटगन से तीन बंदों की पेटी बना दी, लेकिन वो बंदा न जाने कहाँ कोने से आता है, वो भी एक एम लेके, और हमारे भाई की पेटी डाल दी उसने।
देखा ही नहीं। तुम चटके ना निकालो अपने।
मैं हूँ इसीलिए प्रद्युमन।
चल।
और यहाँ पे यार ये एकेएम का लोहा साइड क्या ही चलता है, मतलब बिल्कुल मजा सा आ जाता है। अब देखो टोपी के नाम पे सिर्फ ये टोपी पड़ी है मेरे पे, हेलमेट नहीं पड़ा है। खैर यहाँ पे एक बंदा नॉक किया था तो पेटी बनाने अंदर घुसता हूं मैं। और इसी के साथ चार किल हो जाते हैं। और यार चार किल के बाद भी अभी तक एक शॉटगन पड़ी होती है। खैर इस बंदे पे ऊजी होती है तो यार ऊजी उठा ली और अभी तक हेलमेट के नाम पे कद्दू कुछ नहीं पड़ा है। खैर यहाँ से ऊजी ऊजी लेके यार हम वापस जा रहे होते हैं पोचंकी की ओर। अब देखो जब हम यहाँ उतरे थे तब गिने चुने टीम आई थी, लेकिन यार न जाने ऐसा क्या सीन होता है, हर एक बंदा पोचंकी में पहुंचेगा। मेरे ख्याल से जून यहीं पे छोटा होता है इसलिए। खैर जो भी हो, बगैर टोपा मतलब बगैर हेलमेट अभी भी मैं आगे बढ़े जा रहा हूं और यहीं से फुट स्टेप आ रहे हैं।
भैया। हाँ।
अब ये सौ रुपये वाले बंदे के यार मैप में फुट स्टेप तो दिखाई दिए थे, लेकिन उसके बाद मेरे ख्याल से नेट चला जाता है। बढ़िया यार, मतलब भाई ने हमको बताया कि यहाँ पे बैठे हैं और चल दिए वापस। खैर यहाँ पे हम रुक रखे होते हैं क्योंकि आगे और बंदे आ चुके हैं, न जाने क्यों यहाँ पे रस कर रहा है हर कोई। खैर अपने को कोई दिक्कत नहीं है इस बारे में।
और ये बेचारा बंदा यार POCHINKI में ओपन में घूम रहा होता है। अब देखो जिंदगी में कुछ भी करो लेकिन POCHINKI में ओपन में घूम रहे हो यार, पेटी बनती है। इसकी पेटी डाल दी लेकिन ये भी नॉक हुआ था, यानी कि इसका टीममेट भी यहीं कहीं होना चाहिए और इस घर के अंदर है वो।
यार मेरे
और ये भैया न जाने कौन से नशे में खेल रहे होते हैं। मतलब मैं स्कोप खोलता हूं भाई, गन हटा के बैठ के भग रहा होता है, समझ नहीं आया क्या सीन था। खैर इसकी भी पेटी डाल दी और ये बंदा सीधा ठिल जाता है। अब देखो जब मैं यहाँ पेटियां डाल रहा होता हूँ आगे गोलियां चल रही होती है और आखिरकार जाके यार एम फोर मिल गई अपने को। तो हाँ चौड़ बढ़ चुकी है जिंदगी में और हम भी ओपन में भागेंगे अब।
हाँ भाई।
और यही खतरा होता है ओपन में भागने का। ये भैया न जाने कब से ठीपी पे लेके बैठे होंगे, लेकिन हाँ टाइम रहते मैं स्कोप खोलता हूँ और पेटी बना देता हूँ। अब यार हम निकलने वाले थे POCHINKI से, लेकिन लाल जोन प्लस सामने बंदे भी आ जाते हैं और मेरे ख्याल से ये नाले के अंदर बैठे हैं, तो मैं भी इंतजार कर रहा हूँ इनके बाहर आने का अभी।
मारना इसको। भाई Thankyou भाई। भाई।
और हमारे भाई न जाने क्यों उस दीवार के पीछे लेटे होते हैं। मेरे ख्याल से भाई यार उस पे नजर रख रहे होते हैं। खैर वो बंदा हमारे भाई पे भगते हुए रस करता है और यहां से मैं पकड़ लेता हूं, उसकी पेटी डाल दी और दोबारा से POCHINKI खा ली। तो इसके बाद हम गाड़ी उठा के हर एक जगह ढूंढने जाते बंदों को। रोजोक चले गए, जोर चले गए, हर एक जगह देख ली, कोई भी कहीं नहीं मिलता। तो उसके बाद यार भटकते भटकते हम दोबारा से POCHINKI आ जाते हैं और गाड़ी है आगे एक। और आखिरकार घंटों भटकने के बाद बंदे मिलना चालू होते हैं। इस बंदे की सीधा पेटी डल गई और सामने पे दो टीम आपस में लड़ रही है, तो घुसना पड़ेगा इधर।
नहीं डालेगा? कहाँ से मारेगा? यहीं से डाल। डालेगा स्प्रे? ले ऑलरेडी हो गए नहीं दो मिले ना तेरे को।
और यार ये वाले सपरे के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना।
ऊपर आजा। अच्छा अच्छा रुक रुक रुक। आजा। बच गया। आजा। बच गया। पेड़ के पीछे। होल्ड हाँ।
और यहाँ पे जो बंदे आपस में लड़ रहे थे, मेरे ख्याल से सबको पेल दिया मैंने। पहली टीम वो थी जो यार डेढ़ आईक्यू करके छत पे बैठी थी और दूसरे ये थे जिनको घर पे घुस के पेला। अब लड़ाई इसलिए चल रही होती है क्योंकि यार ड्रॉप हो रखा होता है इधर, गुलाबी रंग का ड्रॉप। खैर जो भी हो, ड्रॉप पे कद्दू कुछ नहीं मिलता काम का। तो हम लोग क्या करते हैं, जाने वाले होते हैं, लेकिन उतने में ही एक और गाड़ी आ जाती है सामने से।
रुकी। कितने हैं?
अब लाल कलर की यार गाड़ी तो दिखती है, लेकिन बंदे कितने आए पता नहीं चलता। खैर नेट की कोशिश है अभी।
इधर आजा लेफ़्ट आजा लेफ़्ट आजा तो
और न जाने क्यों ये गिल्ली सूट वाला बंदा हद से ज्यादा जोश में होता है, इतना जोश यार पेटी बना देता है इसकी। और यहाँ पर रिलोड करने की गंदी आदत की वजह से यार वो बंदा बच जाता है। अब देखो अगर मैं गोली चलाता रहता तो यार वो बंदा सामने आ गया था, शायद से वो नॉक भी हो जाता, लेकिन हाँ वही रिलोड बार बार दबाने की वजह से वो बच के चल दिया। खैर हम लोग घर के अंदर आते हैं और इंतजार करते हैं। अब सीन क्या होता है यार, मेरे को लग रहा होता है ये लोग वहीं पीछे बैठे हैं, लेकिन ये लोग बहुत चालाक होते हैं। ये लोग वो जगह छोड़ के सामने घर पे आ चुके हैं। तो हाँ मेरे ख्याल से टाइम आ चुका है नेट करके डेढ़ आईक्यू लगाने का।
डैमेज क्या है?
और यहाँ पे नेड मैं छत पे कर रहा हूं और ये लोग नीचे बैठे पड़े हैं, हद से ज्यादा सस्ता नेड। खैर सीन क्या होता है, मैं दोबारा से ऊपर चढ़ जाता हूं और देखो नेड वो लोग भी कर रहे हैं तो संभल के रहना होगा। और यहाँ पे अपनी जान पे खेल के मैं नेड बंदे के मुंह पे फेंकता हूं और सीन क्या होता है, नेड उसके मुंह से टकरा के मेरे ख्याल से दोबारा बाहर गिर जाता है।
और नेट।
और अभी यहाँ पे बैठे रहना खतरे से खाली नहीं है। तो करना क्या था यार, यहाँ पे थोड़ी देर में रुकता हूँ और अब डेढ़ आईक्यू लगाएँगे।
लेफ़्ट में आए ना।
अब यहाँ पे पिछली बार जितनी बार मैं ये डेढ़ आईक्यू करता हूँ, हर बार काम करता है। इस बार भी काम करना चाहिए, लेकिन यार इस बार सीन थोड़े अलग हैं, सामने वाले ज़्यादा चालाक हैं।
दोनों उधर ही हैं। नहीं। एक राइट पे है एक नीचे है।
और हमेशा की तरह डेढ़ आईक्यू काम कर जाता है यहाँ पे। अब बस दिक्कत ये बात की है यार, दूसरा बंदा जान चुका है कि मैं छत पे बैठा हूँ, लेकिन मैं उतरता भी नहीं।
नीचे उतर जा। नीचे उतर जाना मारेगा वो।
तो अभी फ़िलहाल के लिए सब कुछ बढ़िया जा रहा होता है, ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन उतने में ही।
नेट ले ले नेट चाहिए।
और मेरे ख्याल से इससे ज़्यादा महँगा नेट शायद ही मैंने कभी देखा होगा। मतलब बिल्कुल उड़ते उड़ते हवा में नेट फटता है, यानी कि यार जो सामने बनता है बहुत तगड़ा खेल रहा है। तो मैं यहाँ पे रिवाइव हो जाता हूँ और वो रस कर देता है अंदर।
मार दिया।
अब यहाँ पे इस बंदे को मैं पकड़ तो लेता हूँ, लेकिन यार बहुत देर हो जाती है। जब तक मैं उसकी पेटी बनाता हूँ, हमारे भाई की पेटी डल जाती है। अब सीन क्या रहता है यार, वो बंदा पहले एम के लेके चढ़ता है, मैं हीलिंग पेल रहा होता हूँ। उतने में हमारे भाई लड़ रहे होते हैं, वो गन स्विच करके भाई को एम फोर से नॉक कर देता है। खैर वहाँ पे उसकी पेटी डाल के मैं चल देता हूँ अपनी ये महँगी सकिन वाली गाड़ी पे। चलो कुछ तो महँगा है, ये गाड़ी लेके चल देता हूँ बाकी बंदे पकड़ने। अब देखो मेरे को यहाँ दूर से बारह हाउस पे कोई बैठा हुआ दिखता है, तो करना क्या था यार, रस करना होगा।
वो बंदा है।
अब यहाँ अंदर से फुट स्टेप तो सिर्फ एक ही बंदे के आ रहे हैं, लेकिन यार क्या पता इन्होंने कतई फील्डिंग बिछा रखी हो अंदर। तो यहाँ पे मैं आराम से रस करूँगा, सीढ़ी पे आके देखता हूँ पहले। और यहाँ अंदर घुसते हुए यार डर बहुत लग रहा होता है, डर लग रहा था यार मैं इस पे रस कर रहा हूँ कोई पीछे से ना पेल दे, लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक ही बंदा होता है और इसका टीममेट देखो कहाँ पे होता है।
अरे यार भाई तेरे सामने वाला भाई।
और अगर आप पीछे करके देखोगे तो यार यहाँ बगल पे राइट साइड पे कोई बंदा सांप बन के लेटा था, उसके पेटी बनने का धुआँ दिखाई देता है, यानी कि इन भैया के टीममेट लेट रखे थे जमीन पे और आगे से किसी ने एम टू फोर चिपका दी। खैर जो भी हो, यहाँ से मैं नाकाम कोशिश करता हूँ किसी को नॉक करने की, कोई भी नॉक नहीं होता। और जोन भी यार POCHINKI में बन चुका है, तो देख रहे हो मतलब POCHINKI के लेफ्ट राइट हर जगह गए, लेकिन POCHINKI के बाहर लड़ाई नहीं हुई, यहीं पे हो रही है सारी लड़ाई।
हम्म, दो यही है। ओ भाई।
और यहाँ POCHINKI में ये लोग न जाने कहाँ कहाँ कैंप करके बैठे होंगे, कोई छत पे चढ़ा होगा, कोई लेट रखा होगा। तो मैं क्या करता हूँ, पहले बूस्ट पेलता हूँ, उसके बाद आराम से अंदर घुस के देखेंगे। और सबसे ज्यादा खतरा नेट का होगा। और यहाँ मैं घरों के अंदर नहीं पहुँचा हूँ, नेट पहले से आ रहे हैं। अब ये लोग नेट मेरे पे कर रहे थे या किसी और पे, ठीक से पता नहीं चलता। खैर यहाँ पे मैं थोड़ा पीछे की ओर जाता हूँ और हर जगह देखता हूँ, क्योंकि यार क्या पता कौन कहाँ से आ जाए, सांपों का कोई भरोसा नहीं होता। तो हाँ, यहाँ पीछे पे तो मेरे को कद्दू कोई नहीं दिखता। तो दोबारा से मैं आगे जाता हूँ बंदे पकड़ने, और देखो क्या चल रहा है आगे पे।
अच्छा अच्छा जो है तो।
और जैसा कि मैंने बोला था यार, ये लोग यहाँ पे हर तरह की कैंपिंग करके बैठे होंगे। एक बंदा ग्रोजा लेके छत पे चढ़ रखा है और उसका टीममेट यार छत पे चढ़ने की कोशिश कर रहा होता है। खैर उसके टीममेट को मैं नॉक कर देता हूँ और पीछे भागता हूँ पहले।
I hope record. भाई जगताप।
और यार कुछ भी कहो, इस भाई के नेट हद से ज्यादा खतरनाक थे। मतलब यार इस लॉबी में मेरे अलावा हर कोई बढ़िया नेट कर रहा है। यहाँ पे मैं पहले बैठा होता हूँ, पहले वहां पे नेट करता है, उसके बाद मैं दीवार के पीछे जाता हूँ, वहां पे भी नेट जाता है। वो तो अच्छा हुआ मैंने दोबारा से पोजीशन बदल दी। खैर धीरे धीरे करके मैं थोड़ा और आगे जाता हूँ और यार मेरी फटी पड़ी है, क्योंकि यार अभी ये छत पे थे, अब कहाँ पर लेटे हों किसको क्या पता। और एक बंदा राइट में उस नाले पे भी बैठा है, तो उसका इंतजार कर रहा हूं मैं पहले।
अब यहाँ पे बचे हैं गिने चुने सिर्फ़ तीन बंदे। अब आगे से एक तो चलती है, लेकिन यार क्या पता ये तीनों मिलके मेरा बेवकूफ़ बना रहे हो। ये ऐसा लड़ने का नाटक करेंगे और मैं थर्ड पार्टी कर दूँगा और मेरी बेटी बनेगी। तो मेरे को लगता है यार ये तीनों एक ही टीम के हैं और यहाँ पे मैं इंतज़ार करता हूँ हाँ उसी नाली वाले बंदे का, और दिखता है वो आखिरकार जाके। अब यहाँ पे असलियत में ही लड़ाइयाँ चल रही होती हैं। अब देखो ये मेरा बेवकूफ़ नहीं बना रहे थे, लेकिन मेरा बेवकूफ़ बन जाता है। किले चोरी हो गई आगे।
भाई one v one v one था क्या? ओ हो हो।
और हमारे ये सौ आरपी वाले भैया टोमी गन चला रहे होते हैं। न जाने क्यों यार मेरे को लगा ऊपर वाले बंदे पे ग्रोजा पड़ी होगी, लेकिन जिसको मैंने नीचे पेला था उस पे ग्रोजा होती है और ऊपर बैठे बंदे पे टोमी पड़ी होती है। अब देखो ऊपर वाले बंदे पे यार ग्रोजा होती तो कुछ भी हो सकता था, क्या पता पेल जाता हो मेरे को, लेकिन हाँ भाई पे टॉमी होती है और एक से यार मस्त पेटी बनाता हूँ और इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। अब देखो यहाँ पे मैं रुकता नहीं तो यार क्या पता मैं घुस के हर एक बंदे को पेल देता, या फिर क्या पता ये तीनों मिलके मेरी पेटी बनाते। तो हाँ मैं इंतज़ार करता हूँ और किल कम मिलती है। खैर चिकन तो हुआ। तो आज के वीडियो में इतने यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये पूरा POCHINKI वाले मैच के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार ठोको सब्सक्राइब, और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो आज के वीडियो में इतने यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।